आज की हमारी वीडियो सिर्फ रेमेडियल एक्शन नहीं है, बल्कि ये आपके चेहरे पर वो ट्यूबलाइट ऑन कर सकती है जो सबको कहने पर मजबूर कर देगी कि
किया क्या है चेहरे पर?
अगर आपके चेहरे पर डार्क स्पॉट्स, पिगमेंटेशन, किसी भी तरह के ब्लेमिशेस हैं, अनइवन स्किन टोन है, तो भी आप इसको एज अ रेमेडी फॉलो कर सकते हैं और एक ही एप्लीकेशन में वो ट्यूबलाइट आपके चेहरे पर ऑन हो जाए, बस वो भी आप अचीव कर सकते हैं, प्रोवाइडेड पूरी वीडियो को ध्यान से देखा जाए, समझा जाए, जैसा बता रहे हैं वैसा फॉलो किया जाए and have the best of results for yourself. Ready everybody? आइए बात करते हैं। Hello to my wonderful, beautiful and amazing audience. I really hope आप सब अपना बहुत सारा ख्याल रख रहे हैं और बहुत बहुत खुश हैं। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो जाइए जाकर चेकआउट कीजिए कि क्यों है ये परिवार 50 लाख से भी ज़्यादा लोगों का। और आप सभी जानते हैं, यूं ही नहीं दिल लगाता कोई, जानते हैं ना? तो जाकर ढूंढिए कि क्यों दिल लगाया है इतने सारे लोगों ने इस चैनल से। और जब आपको इस क्यों का जवाब मिल जाए तो वापस आके इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके और जो मैजिक यहाँ शेयर होता है वो आप तक भी पहुंच सके। आज मैं आपसे बात कर रही हूँ एक बहुत ही सिंपल सा फेस मास्क प्रिपेयर करने के बारे में, जो कि आपके चेहरे पर किसी भी तरह की समस्या, स्पेसिफिकली डिस्कलरेशन, डार्कनेस, ब्लेमिशेस, किसी भी तरह का अनइवन स्किन टोन है, इसको आप रेगुलेट कर सकते हैं, फिक्स कर सकते हैं और एक बहुत ही अच्छी सी ब्राइटर स्किन अपने लिए पा सकते हैं। When I say brighter skin, मेरा मतलब कभी भी गोरी त्वचा नहीं है, जो कि आप सभी बहुत ज़्यादा स्पेसिफिकली कई बार you know पिक कर लेते हैं आउट ऑफ द कंटेंट। लेकिन कभी भी कभी भी कभी भी सुंदरता को रंग से ना माप के आप ये समझिए कि जो भी आपका स्किन टेक्सचर है, जब आप उसको फिक्स कर देते हैं, जब उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं रहती है, तो वो अपने आप में बेहद खूबसूरत दिखती है। तो प्लीज़ ट्राई एंड अंडरस्टैंड कि जो भी आपका स्किन टेक्सचर है, जो भी आपकी स्किन क्वालिटी है, वो बेटर ऑफ हो जाएगी, इवन टोन हो जाएगी और आपका कॉन्फिडेंस बस स्काई रॉकेट कर जाएगा। रेडी एवरीबॉडी? तो जल्दी से समझते हैं what all needs to be done. सबसे पहली चीज़ जो यहाँ पर आपको चाहिए वो है आलू का रस। जी हाँ, एक मीडियम साइज potato आपको लेना है। अच्छे से इसको आप पील कर लीजिए, वॉश कर लीजिए, ग्रेट कर लीजिए और इसके पश्चात अच्छे से निचोड़ के आप इसका जूस निकाल लीजिए। This is very simple, very easy और ये आप घर पर किसी भी तरह से कर सकते हैं। अगर आपके पास ग्राइंडिंग मशीन है तो आप इसको ग्राइंड कर लीजिए, स्क्वीज कर लीजिए, जैसे आप कंफर्टेबल हैं। हमें बस potato जूस यहाँ पर चाहिए। अच्छे से जब आप आलू का रस ले लें, इसमें आपको लेना है एक चम्मच एलोवेरा जेल। अब ये क्यों लेना है? देखिए, potato जूस अगर आप नॉर्मली भी अपनी स्किन पर लगाएंगे ना, आपको रिजल्ट्स मिलेंगे, लेकिन आपकी स्किन इतनी खिंची खिंची सी हो जाती है कि फिर आपको लगता है कि यार ये नहीं, कोई और तरीका ढूंढते हैं, होता है ना। तो बस यही चीज़ हम अवॉइड करना चाहते हैं और आपकी स्किन को मॉइस्चराइज रखते हुए ये मास्क प्रिपेयर करना चाहते हैं। इसके बाद आपको इसमें लेना है एक चम्मच गुलाब जल। अब ये क्यों किया जा रहा है? बहुत सारे लोगों के यहाँ पर हार्ड वाटर आता है। किस किस के यहाँ आता है नीचे लिखकर बताइए। हार्ड वाटर ना सिर्फ आपके बालों के लिए अपितु आपकी त्वचा के लिए भी बहुत ज्यादा हानिकारक हो सकता है, इन द टर्म्स की उसका टेक्सचर चेंज हो सकता है। रेमेडियल एक्शन अगर आप इस पानी में करते हैं तब तो आपकी स्किन को आप जानते ही हैं, कोई रिजल्ट ही नहीं मिलता होगा। इसीलिए गुलाब जल एक डिस्टिल्ड वाटर है जो कि गुलाब की पंखुड़ियों से आपके लिए निकाला जाता है, तो वो आपकी स्किन को स्टेबलाइज करता है और कोई भी जो प्रॉब्लम हार्ड वाटर की वजह से एक्यूमुलेट हुई या हो रही है उसको नलिफाई करता है। इसके बाद इसमें आपको लेना है एक चम्मच या सिर्फ इतना आटा, कोई भी आटा जो आप खा रहे हैं, मिक्स आटा, मल्टीग्रेन आटा, गेहूं का आटा, जो आटा आपके पास है उसका एक चम्मच आप यहाँ लेंगे, सिर्फ इतना कि ये एक अच्छा सा तरल सा पेस्ट बन जाए। ये आपको अच्छे से विस्क करते रहना पड़ेगा तभी आपको पता चलेगा। अगर आप कंफर्टेबल हैं तो आप यहाँ पर एक चौथाई चम्मच राइस फ्लावर यानी कि चावल का आटा भी ले सकते हैं। वो आपकी स्किन को स्क्रब भी करेगा, वाइटनिंग इफेक्ट भी देगा। वाइटनिंग इफेक्ट से मेरा मतलब गोरा नहीं है, डिस्क्लेमर आपको बार बार देना पड़ता है। तो राइस फ्लावर आपकी स्किन को इवन टोन करने में, बहुत सारी रेमेडीज मैं आपको बता चुकी हूँ कि राइस फ्लावर आपकी स्किन को ब्राइटन करने में, इवन टोन करने में कमाल का काम करता है। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लीजिए। अगर आप कोई ड्राई स्किन के इंसान हैं तो आप इसमें शहद भी ले सकते हैं एक चम्मच। तो जैसे ही आप इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाकर एक सार कर लेंगे, कोई लंप नहीं रहना चाहिए, किसी भी प्रकार का कोई अवरोध नहीं होना चाहिए। अच्छे से मिक्स करके एक तरल सा पेस्ट बना लीजिए और आपका ग्लोइंग FACIAL POTATO मास्क बनकर रेडी हो चुका है। इसी को आपको लेना है और अपने चेहरे पर लगाना है पोस्ट वॉशिंग योर फेस। गंदे चेहरे पर कुछ नहीं करना है, इसीलिए स्टेप नंबर वन हमेशा रहेगा चेहरे को अच्छे से वॉश करना। अगर आपने मेकअप किया हुआ है तो प्लीज़ डबल क्लेंजिंग कीजिए। काजल का भी इस्तेमाल करते हैं तो भी डबल क्लेंजिंग कीजिए। पहले ऑयल लगाइए अच्छे से और फिर फेस वॉश से अच्छे से क्लीन कर लीजिए। इसके पश्चात यही मास्क आपको लेना है और सर्कुलर मोशन में अपने पूरे चेहरे पर लगाना है। अगर आपको पिगमेंटेशन है तो वहां पर कॉन्सेंट्रेट कीजिए, माउथ के अराउंड डार्कनिंग है वहां पर कॉन्सेंट्रेट कीजिए, नोज पर हल्के हल्के ब्लेमिशेस हैं वहां कॉन्सेंट्रेट कीजिए, आपके फोरहेड पर है वहां पर इस्तेमाल कीजिए। Every single portion of your face आप इसको यूज कर सकते हैं। अगर डिस्कलरेशन आपके नेक पर या चेस्ट पर है, ये भी आप यहाँ पर रेक्टिफाई कर सकते हैं। हैंड्स पर है, बैक पर है, एब्सोल्युटली डूएबल। आप इसको ज्यादा मात्रा में बनाकर नहाते समय अपनी पूरी बॉडी पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए भी ये बिल्कुल परफेक्ट है।
आलू का रस वो सारी क्षमता रखता है जो कि पिगमेंटेशन को धीरे धीरे लाइटन कर सकता है। आपकी स्किन पर जब ये अंदर तक रसता है तो जितनी भी लेयर ऑफ स्किन अफेक्ट हुई होती है पिगमेंटेशन से, ब्लेमिशेस से, वो लाइटन होना स्टार्ट हो जाती हैं और आपकी स्किन पर वो ट्यूबलाइट ऑन हो जाती है, जो कि बहुत सारे लोगों में देखा गया है कि सिर्फ इवन टोन स्किन की वजह से वो एक ब्राइटनेस उनके चेहरे पर दिखती है। दैट्स एब्सोल्युटली इनएविटेबल और वो दिखता है। तो अच्छी तरह से सर्कुलर मोशन से अपनी पूरी त्वचा को इस ब्लेंड को देने के पश्चात आप चाहें तो एक थिक कोट अपनी पूरी चेहरे पर कर सकते हैं और इसको रहने दे सकते हैं for approximately 10 to 15 minutes, sufficient time कि ये इंग्रेडिएंट्स आपके चेहरे पर वो मैजिक कर सकें, वो कामनेस दे सके। आपके चेहरे पर इफ एट ऑल बहुत ही माइन्यूट हेयर हैं तो गेहूं का आटा इस माइन्यूट हेयर को हटा भी सकता है। जी हाँ, इतनी उसमें कैपेसिटी है, लेकिन again you have to be patient. एक एप्लीकेशन में ये चीज़ नहीं दिखेगी, ग्रेजुअली यू विल सी कि आपको चेंजेस दिख रहे हैं। 10 से 15 मिनट के पश्चात या जैसे भी आप कंफर्टेबल हैं, ज़्यादा भी रख सकते हैं। हमने ऐसा कोई हार्श चीज़ यहाँ यूज़ नहीं किया कि आप ज़्यादा देर के लिए नहीं यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से लगा रहने देने के पश्चात आप अपने चेहरे को अच्छे से वॉश कर लीजिए। प्लीज़ पानी वेस्ट मत कीजिएगा। It is very important for you to understand कि पानी की बचत करना हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है। बेंगलुरु में पानी के जो हालात चल रहे हैं, you should go and check out कि कितना इंपॉर्टेंट है। हमारी आने वाली जनरेशन्स को शायद पता भी नहीं होगा कि शावर में हम नहाया करते थे या बाथ टब का इस्तेमाल किया करते थे। उनके लिए बहुत सरप्राइजिंग होने वाला है। तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट हम लोगों के लिए कि हम अभी से अलर्ट हो जाएं और पानी का सेवन बहुत थॉटफुली करें। तो अच्छे से चेहरे को वॉश करने के पश्चात आप इसको मॉइस्चराइज अवश्य करेंगे। हालांकि आपने यहाँ पर एलोवेरा जेल का इस्तेमाल किया है, हनी इन्फ्यूज़ किया है अगर ड्राई स्किन है, इसके बावजूद जो भी आपने करेक्शन की है उसको लॉक करने के लिए आपको स्किन को हाइड्रेट करना, मॉइस्चराइज करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छे से मॉइस्चराइज करके you are good to go. अगर आप घर से बाहर जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं, प्लीज़ मेक श्योर कि आप सनस्क्रीन का इस्तेमाल अवश्य करें। अगर रात के समय ये प्रक्रिया कर रहे हैं तब आपको सनस्क्रीन की आवश्यकता नहीं है। अच्छे से स्किन को मॉइस्चराइज करके and then you go to sleep. Next day morning you will be surprised, क्योंकि एक तो आपके ऑयल ग्लैंड्स एक्टिवेट हो जाएंगे, शोइंग दैट आपकी स्किन काफ़ी क्लीन हो गई है, और एक इवन टोन आपकी त्वचा पर आ जाएगा। डन। तो ये तो आपको समझ में आ चुका है कि एप्लीकेशन एक बार की कैसे करनी है और कैसे एंजॉय करने हैं अपने रिजल्ट्स। अब हम समझते हैं कि इसका एप्लीकेशन आपको कब कब करना है। देखिए, ये जो मैंने आपको बताया, अगर आप इसको किसी समस्या आपके चेहरे पर जो है उसके लिए कर रहे हैं तो आप इसको एवरी सिंगल डे करेंगे फॉर एटलीस्ट 1 वीक, और उसके बाद आप इसको जैसा आपकी स्किन फील कर रही है, जैसे आपको रिजल्ट्स मिल रहे हैं, उसके अनुसार आप इसको आगे पीछे मैनिपुलेट कर सकते हैं। आप ऑल्टरनेट डे स्विच कर सकते हैं, दो दिन में एक बार कर सकते हैं। अगर आपको लगे नहीं बेहतर रिजल्ट्स होते जा रहे हैं तो तीन दिन में एक बार करते जाइए and gradually you can stop, क्योंकि ये रेमेडियल एक्शन है। जब रिजल्ट्स मिल जाए तो आप रुक सकते हैं। और अगर आपने इसको सिर्फ अपने ग्लो के लिए यूज़ किया है तो आप जब कंफर्टेबल हैं, पार्टी फंक्शन में जाना है उससे एक दिन पहले आप इसको कर सकते हैं and you can have absolutely flawless skin for yourself. Answering few questions around the remedy, क्या बच्चे यूज कर सकते हैं? बिल्कुल यूज कर सकते हैं। हमने कोई हार्श चीज यहाँ यूज नहीं की है, सब कुछ किचन बेस्ड चीजें हैं। आप patch test ले सकते हैं and then you can give it a try. आप भी, आपके बच्चे भी, there is no harm at all. क्या हम इसको एवरी सिंगल डे फॉरएवर कर सकते हैं? जी बिल्कुल नहीं। एज ए रेमेडियल एक्शन कर रहे हैं तो थॉटफुली कीजिए, और अगर सिर्फ, अ, वंस इन अ वाइल कर रहे हैं एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम, पर रेगुलर कोई भी चीज़ को अपने you know एक दिनचर्या का पार्ट बनाना, इसके लिए काफ़ी ज़्यादा थॉटफुल रहिएगा और उसके बाद ही कोई अमेंडमेंट्स कीजिएगा। इसके कोई साइड इफेक्ट्स हैं? देखिए सारी नेचुरल चीज़ें हैं, बहुत पावरफुल चीज़ें हैं, कोई साइड इफेक्ट एज मैं आपको नहीं बता सकती, लेकिन अगर आप patch test लेंगे, if you do not feel comfortable about दो तीन एप्लीकेशंस के बाद, तो आप डेफिनेटली रुक सकते हैं। कोई साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन मे बी आपकी स्किन इन एक्टिव्स के लिए इतनी कंफर्टेबल ना हो, ये चीज़ हो सकती है, तो आप इसके लिए थोड़े से विजिलेंट रहिए। क्या हम इसको बना के रख सकते हैं? देखिए पोटैटो जूस आप थोड़ी देर निकाल के रखिए, थोड़ी देर में वो काला हो जाता है, हो जाता है ना, तो आप इसको निकाल के नहीं रख सकते। बाकी चीज़ों का ब्लेंड आप बना सकते हैं, लेकिन पोटैटो जूस आपको फ्रेश ही डालना पड़ेगा, तभी वो आपको असर दिखाएगा और वो ट्यूबलाइट ऑन करेगा। तो इसके लिए आपको विजिलेंट डेफिनेटली रहना पड़ेगा। It can not be stored as it is. थोड़ा सा पार्ट मिक्स एंड मैच करके रख सकते हैं ताकि you know सिर्फ पोटैटो जूस मिलाया एंड लगा लिया। This can surely be done. तो हमेशा की तरह आशा करती हूँ कि मेरे परिवार को मेरी ये प्रस्तुति पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो do give it a thumbs up. Channel पर नए हैं तो मैजिक तो आप देख ही चुके हैं, ऐसे ही बहुत सारे मैजिक आते हैं, इसलिए सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। पता नहीं दोबारा हम आपसे टकराएं ना टकराएं, इसीलिए इस मौके को मत जाने दीजिएगा। ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में। Till then take really good care of yourself, और हमेशा याद रखिए कि अगर आप अपनी त्वचा का नेचुरली, अ, ध्यान रखते हैं तो आपकी स्किन इवन टोन हो जाती है, रंग मैटर नहीं करता है। अगर आपकी स्किन अपना गुड वर्जन है, you have already won it. So all the very best, do give it a try. Lots of love, take care.